नवश्कार दोस्तों मैं हूर अभी कॉशल और आप देख रहे हैं न्यूज क्लिक बीती साम उडिशा के बालासूर में तीन ट्रेनों के टकराने से भयनक रेल दुरगटना हुई स्थिति में ड्राइवर को सचेत करता है रेलवे ने अपनी ओर से एक जांच कमिटी की भी गोश्चना की है ताकि गटना के कारणों का पता लगाया जा सके यह भी सपस्ट कर देना जरूरी है कि अभी किसी नतीजे पर पहुंचना जलबाजी होगी हालां कि रेलवे पर इसकी सुरक्षा को लेकर हमें सर से सवाल उठते रहे हैं इन्हीं सारी मुद्धों पर बात करने के लिए आज हैं हमारे साथ अर्विन कुमार सिंह अर्विन जी वरिष्ट पत्रकार है और रेलवे के साथ लंबे अर्शे तक बतार कंसलिटेंट काम किया है अर्विन जी शुक्रिया न्यूस क्लिक से बात करने के लिए जहां तक इस घटना का सवाल है तो रेलवे के अधिकारी जो हैं वो यह कह रहे हैं कि इस पूरे सिस्टम जो है लागू नहीं था वो काम नहीं कर रहा था अगर आप हमारे दर्शकों को बहुत संचिप्न बता पाएं कि यह सिस्टम क्या है और किस तरीके से काम करता तो आप क्या कहेंगे यह जो कवच्छ है विशिकली हमारा जो कॉंकर्ण रिलवे कोर्परेशन है इसने 1999 में एक तक्कर रोधी उकरण बनाया था उसमें इसका नाम रखा गया था रक्षा कवच्छ और वह बहुत ही पूल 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 सिस्टम था आपने आप में उन लोगों ने फिर पेटेंट के लिए भेजा था और एक बी राजाराम नाम के बहुत ही नामी गिरामी इ जानते हैं जो दिली मेट्रो जिन्हों ने बनाया है स्रीधरन जी पहले कोंकन रेलेव कोर्परेशन के अद्रेश थे लो उसके बाद वह दूसरे वेक थे भी राजारामी काफी बढ़ी सक्ति रहें रेलेवे के तो यह उनके दोर में बहुत सारी चीज़े बनी थी जिनमें पूर्वोतर रेलेवे हैं वहां टेस्टिंग भी हुई और इलाकों में भी हुई और यह पाया गया कि यह प्रडाली कम से कम जो रेल गारियों में टक्कर होती है आपस में और ऐसी बहुत दुरभाग पूर घटनाए अगर आप देखेंगे तो इसके पहले दो बड़ी दो गाडियों की टक्कर के पीछे को जा थी क्योंकि टेक्नोलोजी उस सब्सक्राइब पूर सेफ है सिग्नलिंग का सिस्टम भी बहुत बीग था उन दिनों पंचानवे की दिनों में पाद में रेलवे फोकस किया रेलवे ने की जो सिग्नलिंग सिस्टम है उसको जितना उसके बाद जब पाउनकुमार बंसल रेलवे मिनिस्टर बने थे तो यह 2012-2013 के दौरान मतलब तो उस दौरान यह तैह हुआ कि नहीं यह जो टेक्नलोजी है इसको विस्तारिट करने की जरूवत है ज्यादा ज्यादा और यह 57,000 किलो मेटर के रेडियस में यानि लगबग पूरे रेल तंद पर इसको बनाने की बात आई थी अगर आप गौर करेंगे तो सुरेश प्रभू जी जो रेल बंती बने हैं तो उन्होंने मिसन एक मिसन शुरू किया जिसका था कि जीरो करिजवर्टी हो उन्हें सूने दुरगटना मिसन तो भारती रेल में क्या है कि इक तीज के दसक में अगर आप देखेंगे तो सबसे जादा बड़े कारण जो होते तो गटनाओं के वह यात्ति कारण होते थे बड़े जिसमें यात्ति कारण ऐसे जैसे कि कोई स्टोब लेके गया है और उसने जला दिया तो कोचों में आग लगने की बहुत सारी गटना कोई और यात्तियों में जाग रुपता ही तो उसके पीछे सरकार समाज दोनों का हाथ देरे देरे नई टेकनोलोजी आई अब आपके पास एक स्वदेशी टेकनोलोजी थी जो की रेल गारियों के टक्र को रोक सकती थी तो मुझे लगता है कि जब सुर्यस प्रभू जी के पीरेड में एक लाख करोड रूपे का एक रेल संद्चा फंड मना है तो मुझे लगता है कि उसमें सरवाधिक प्रात्मिक्ता यह देनी चाहिए थी क्योंकि यह टेकनोलोजी आपकी स्वदेशी टेकनोलोजी है इसमें कोई बिदेशी इन्वार्ण नहीं है तो और यह बह रेल मंती जी एक रेल गाड़ी इस पर सफर कर आ रहे थे और दूसरी गाड़ी सामने आई और रुप गई तो यह फूल प्रूफ है और स्वदेशी है तो मुझे लगता है कि इस पर पूरे देश भर में लगबाग हारी लाकों में अगर मान लीजे ना भी संभो होता तो कम से गव उन इलाकों में जहां सबसे ज्यादा यात्री परिवान हो रहा है और आप गोर करिए जो कलकत्ता से जो चेनई का जुरूट है दिली से चेनई का है दिली से हावडा है तो दिली से मुमई के लिए तो काम चल ला था लेकिन अब इसको मिसन मोड में यह काम करने की ज सवार होके जा रहा है रोज आप तीस लाख तन जो है वह माल धो रहे हैं तो जब आपकी च्छमता बढ़ी है तो बड़ी दूर घटनाओं के आसंकाएं भी बढ़ी है और मुझे लगता है कि इस मामले में जो काम होना था आप देखिए अभी रेलो मिनिस्टी ने कहा ना क ठाए हैं तो क्यों नहीं लगा पाए हैं कि आ चाहता है यहां-जाथा बीकाप नोहां तो मुझे लगए है कि आप के माल मारी ले कि ब्रुक्ताणा घ्रस हो तो उसमें क्या है कि आपके माल का बहुत नुपसानी होता और दोभारा आप उसको रिलोड कर सकते हैं तो क्या होगा आप दोबारा कोयला रख लेंगे थोड़ा बहुत नुपतान होगा लेकिन जनहानी और धनहानी दोनों होती है अगर याती याता याता हुआ और फिर विश्वसनियता पर संकट आता है आप देखिए कोरोना के बाद रेलोए में चोटी दूरी की यात्राएं करने वाले लोग कम हो गए है अगर आप देखिए लोगों को लखनों जाना होता अगर तीन लोगों को लखनों जाना है तो कोसिस करते हैं कि गारी से निकल तो मुझे लगता है कि यह जब 2019-2020 का अगर आप बजट देखेंगे तो संसद में प् और 2019-2020 का साल ऐसा था जब कोई भी सूने दूरगटना हुई यानि किसी भी मुसाफिर की मौत नहीं और सही था एक सो साथ साल की रेलवे की हिस्टी में कोई आजमी नहीं दूरगटना हुई हाँ इसको अगर आप टेकनिकल देखेंगे तो आप पाएंगे कि रेल पटरियो को तो आप नया नाम देने के बजाए जो पूराना रच्चा कोच था उसको आप सुरक्षा कोच नाम रख दीजिए या कवची नाम रख दीजिए लेकिन नाम महत्पूर नहीं है महत्पूर है कि आप उसको ऐसा फूर प्रूफ एक सिस्टम एड़ाप्ट कर दीजिए जो काफी की टेक्नोलोजी है अगर आप लगा चुके होते हैं अगर पूरे देश बर में तो इस समय उसका निर्यात हो रहा होता है तो आप टेक्नोलोजी बेच रहे होते हैं तो जैसे पिछले साल दिसंबर में पार्लेमेंटरी कमीटी के एक रिपोर्ट थी इसने यह कहा था क करता है जानकर यह भी कह रहे हैं कि यह कमीशन को बिल्कुल जिसे कर दिया गया है आप क्या कहेंगे देखिए इस पर जो है ना पार्लेमेंटी कमेटियों ने कई बार जाच की है खास तोर पर जिसको रेल सन अच्छा आयों कहते हैं टेक्निकली वो सिविलिवेशन मिनिश् ठीक है ना तो जब यह अपने यह जो इसकी जाच हुई थी जाच हुई थी उसकी क्योंकि रेलवे की दो कमेटी हैं पार्लेमेंट में अगर आप दोर करेंगे जिनको मनें यह जो कमीशन है जिसकी बात आप कर रहे हैं यह आता है सिविल वेशन मिनिश्टी के अंदर तो इसको बनाने का केवल अर्थ यह था कि अगर यह मिनिश्टी के अंदर में रहेगा तो इसलिए इस कमीशन का दायरा काफी वाइड है जब नई रेल लाइने भी बनती है तो इसकी जाच करके इसको सर्टिबिकेट देता है कि अब आप इसको चला सकते हैं तो मेरा यह कह के लिए गारी के लिए एगर रेल में पर ही निरवन रहेगा तो यह स्वाइड नहीं है इसलिए जो पार्लेमंट की कमीटी तो तो day मिली uz इसको टो अपने तरीके से काम करने की छूठ होनी जाएonneगे तो हैं लेकिन आप जानते हैं जब भी आप दबाव में होते हैं कि कुछी और संगठन पर काने के लिए टेखनिकली यह एविएसन मिनिश्की के अंडर में है लेकिन यह साधन सुविधाओं पर यह रेलोएब निर्भर है तो इसलिए जो इसकी निर्भरता होने के नाते बहुत सारी चीजों में आप देखिए न सवाल ह जिसकी यह मतलब एक पूरे लीगल फ्रेम में जाज करती है जो बड़ी दूर घटनाए होती है जिनको जाज का दारा इनको इनको मिलता है उसमें भी आपने देखा होगा कि बड़ी कमिशन की बात नहीं करना हूं जैसे तमाम आयोग बनाएगे आयोगों की बात नहीं करना कि दूसरी जो कमेटियां होती है अभी आप देख लीजिए कि बीच में दो तीन इंपोर्टन कमेटियां बनाई गई थी उनके उनकी रिपोर्टें सामने आई है जो लेकिन सरकार ने कहा कि उस समय कहा कि जो देली देनेस सिवेडी के रेल बंकी काल में जो दो महत्मूर कमे उसकी सतर परसेंट असी परसेंट लागू कर दी गई लेकिन सवाल है कि अगर यह सिफारी से लागू कर दी जाएंगी उपर से नीचे तक तो सिफारी से लागू करने में क्या है अगर आप हम बात कर रहे हैं तो हम एक टेकनोलोजी का सारा ले रहे हैं लेकिन आप और हम द तो काफी उदार है वो चुकि ये बहुत से बरसों में पहली बार ऐसा हुआ कि रूलिंग पार्टी का आदमी इस्टेंडिंग कमेटी के चेर्मेन भी है उसके पहले अगर आप आएंगे तो पूरे उपिये की जमाने में कौन रहा है बास डेव आचारे से लेके अपोईशन के लोग होते थे स्टेंडिंग कमेटी के चेर्मेन जितने भी होते थे विपक्ष के लोग होते थे तो आप सक्ता पक्ष के वेक्ति हो गए तो सक्ता पक्ष का आदमी जब चेर्मेन होता तो उदार होता लेकिन उन्होंने में उदारता नहीं रिखाई है अगर आप गौर करेंगे तो सुरक्षा के पहलों पर और उसके अलावा जो है मैन पावर के मामले में वो सिपारिस की है एक आधिक बार जो है दो जार बीस से अगर आप उठागर के देखेंगे तो समित्री ने लगबगो सारे पक्षों पर ज चमकती हुई जो है बंदे भारत गाड़ी चलाने पर है जबकि सवाल है कि उसके पीछे जो चीजे चल रही है मुझे लगता है कि समय सबसे ज्यादा मतलब इसमें कोई अलोचना का पूप नहीं है लेकिन इस समय जो सिटी दिख रही है और जो दुरगतना हुई है वो आग और मुझे लगता है कि समीतियों की जो स्विकारिसे हैं उन पर भी गोर करने की जरूवत है तो एक सवाल अर्विन हमेशा जब सुरक्षा काता है न तो यह हमेशा का जाता है कि रेल की पटरियां जो है वो नियमित रूप से बदली जानी चाहिए हर साल जो है 5000 किलोमेटर आपको जो है रेल की पटरियां बदल दी जानी चाहिए बतार एक्सपर्ट आप इसमें कितने प्रकति आप देख पा रहे हैं कि क्या यह हो पाया है देखिए देखिए जो एक आदर सिस्थिती है और यह कई कमेटियों ने इस बात कि पारिश की है उसको अंग्रेजी में ब इंपोर्टेड होती थी अब तो जो बिलाई स्टील प्लांट हो गएरा है इन लोगों ने काफी काम किया हुआ काफी टेक्नोलोजी काफी आपके पास समस्याइं नहीं है उस तरह की लेकिन जो प्रायर्टी है जिसको आपके कहिए उतनी अधिक प्रायर्टी दी नहीं जात हुए तो कई जगा लेकिन कई जगा आपने देखा होगा चाहे वो दिल्ली हावडा ट्रंक रूट हो या और भी जगों पर हो कि ट्रेने पट्रियों पर उतरना एक बड़ी समस्या बनी हुए है और पट्री पट्री से उतरने का मतलब होता है कि इसके बाद काफी नुकसान पर में एक अभियान चेड़ करके अगर कहीं भी ट्रेक रिनॉल की जरूट है उसको भी मिसन मोर्ड में काम करने कि एक बार आप खतम कर दीजिए इसके बाद फिर आप एक लिस्टिंग बना लीजिए कि अगले साल जब अगर एक बार खतम कर देंगे तो हो सकता पांक्शे लेबल कॉसिंग जहां एक बड़ी चुनाती पूर्णिस्थी रहती थी हर बार काफी बड़ी करीब 40-50 वर्षन दुरगटनाएं वहीं होती थी कोई ट्रेक्टर लिए चला रहा है पाटक पर कोई तैनात नहीं है तो उसको मैंड कर देने या उसकी समस्क्रा को खतम कर देन कई तरह के प्रयात हुई तो अब जब यह काम हो गया तो मुझे रखता है कि अब दूसरा काम हो जाना चाहिए ट्रेक के रिनुवल कहीं बाकी न रहे और यह जो मतलब जो कवच है जिसको रच्छा कवच कह रहे हैं या सुरक्षा कवच इस कवच परणाली को लगभक पू इसके बारे में फैसला कर रही है 18-19-19-19-19 बजट के बाद थो रिल बजट भी कतम हो चुका है तब यह कहा गया था कि काया कलप हो जाएगा और ऐसा बहुत सारे एक्सपर्ट्ट ने कहा भी था जब बजट चलता था देखिए तो बजट में पार्लेवन्ट में अलग एक लेकिन अच्छा होगा कि सुरक्षा के पहलूँ पर क्योंकि समय के साथ टेक्नोलोजी बदलने के साथ कोविट के बाद जो भी चीजे की गई है इन्होंने बहुत सारी प्रयास किये हैं इंफ्राटेक्चर में तो मुझे लगता है कि अब एक बार नए सिरे से सुरक्षा के जहां-जहां कमिया है उसको दूर कर लेने के लिए बहुत ज़्यारा जरूरी है चाहिए चोटे स्टेशन हो बड़े स्टेशन हो उसमें यात्री सुविधाए और सुरक्षा अर्विन यह सवाना वह भी जो मैं सर्च कर रहा था स्टेंडिंग कमिटी के रिपोर सब्सक्राइब करें कि सरकार के पास पैसे थे लेकिन इसके बावजूद जो है सेफटी पर खर्चा नहीं कर पाई है हाँ बिल्कुल देखिए ऐसा है कि अधी जो हम लोग बात कर रहे थे तो विसिकली यह प्राइर्टी देने वाली बात ही है कि आप कितनी प्राशमिक्ता देते हैं किसी सूपर कमेटी की रिपोर्ड में यह बात आई है कि फंड जो है वापस हुए है मतलब पूरे पैसे को खर्च भी नहीं कर पाए है और कहीं कहीं यह भी बाते आई कि फंड कर दिया गया देखिए जब आपको एक डेडिकेटेट फंड मिला है तो उस फंड को उसी जगह और उसी मोड में जरूरत है क्योंकि इसके बाद बुलेट ट्रेन के युग में आप जा रहे हैं सत्रा में आपने उसका भी एक गातन कर दिया है वो भी उस पर तैरी चल लिए तो ऐसे दोर में अगर इस तरह की घटनाएं होती है जिसमें पुरी दुनिया चेकित है आप देखे होंगे कि एक से दो टेन बारे तीन टेने भीड़ी जाना आपने आप में देखिए पूरी दुनिया चेकित है कि ऐसा कैसे हो सकता है तो एक सिस्टम जिसमें ना मैं 1813 के इसकी बार लौक कि इनमाल हुए है करोडों लोगा की गुडविश्थ इनवाल हुई करोडों लोगों की अपना जीवन दे दिया है कि दो में और दुनिया की सबसे बड़ी प्रणालियों में सबसे ज्यादा बड़े-बड़े लोग हुए हैं एक से बड़े इंजिनियर हुए है तो ऐसी प्रणाली जो लाखों लोगों के सरम पर खड़ी हुई हो उसकी पूरी गुडबिल पर असर पर सा ऐसी चीजों का तो देना चाहूंगा कि जो बहुत सारे ऐसे मतलब इस पूरे संत्र में कमेटियों का मैंने खुद देखा है कि एक बार जो है वाद्देव आचारे की कमेटी थी तो उसमें नई रेलाइन को हैं तो को चाफर-सारीफ मिनिस्ट थे तो उनका एक कहना था कि उन्हों ने कहा उन्हों ने कह दिया को कि आप इसको करिये अनि ये कमेटी है प्रलेम्टी के ने को मतलPar मिनी पर्लेमेट चेसरी परलेमेंट कर रही या भारत के लोक और रहा है तो वैसको आप सामिल करेंप कि आप सोच लिए कि मतलब यह कोई छोटी मोटी बात नहीं है कि एक रेल लाइन को आप सामिल कर रहे हैं और उस समय तो और भी ज्यादा प्रोसेस के प्लाइनिंग कमिशन में जाता था फिर और फिर वो बित मंताले से घूंबते हुए काफी लंबी प्रक्रिया होती है किसी भी उसका अब वो प्रक्रिया थोड़ी शोटी हुई है क्योंकि आप तो बित मंताले की अधीनी आ गया ना रेलवे अगर आप देखेंगे तो कितना पैसा खर्च होना नहीं होना है आप तो सारी चीजहें जो रेलवे की अपनी वित्तिया अटोनॉमी थी वो नहीं है लेक जी शुक्रें अर्विन जी तो यह थे अर्विन कुमार सिंग्ग बाकी ख़बरों के लिए जोड़े रहे हैं न्यूस क्लिक के साथ